आज हम explain करेंगे एक जर्मन मूवी को जिसका नाम है Look Who's Back मूवी शुरू होती है Second World War के बीच में बर्लिन की एक जगह पर जहां हिटलर उसका Personal Behavior Coach कौपल के साथ दिखाई देते है जहां पर हिटलर कौपल को बताता है कि उसने कोई कसर नहीं छोड़ा दुश्मन के जड़ हिलाने में दूसरे ही सीन में हिटलर खुद को पाता है एक जंगल में लेटे हुए और आस्मान में हिटलर को कोई भी दुश्मन का हवाई जहाज दिखाई नहीं देता है पर उसको लगता है कि शायद दुश्मन कुछ देर के लिए आराम कर रही होंगे अचानक एक बॉल उसके तरफ आता हुआ दिखता है और उसके पास आके रोग जाता है उसके बाद वो जमीन से उठता है और बिल्डिंग के ओर जाने लगता है तब ही हिटलर अपनी सामनी तीन बच्चों को देखता है और उनमें से एक हिटलर की तवियत के बारे में पूछता है हिटलर उन बच्चों को देखता है और सोचता है कि ये सब बच्चे ही देश का भविश्य है और बच्चों को में रोड का पता पूछता है उसी सीन में फैबियन नाम का एक आदमी जो की जर्नलिस्ट है वो बच्चों को शूट कर रहा होता है और हिटलर भी उस वीडियो में रिकॉर्ड हो जाता है हिटलर अपना आर्मी कैप उठाता है और खुद को कहता है कि उसको अब बांग कर लौट जाना चाहिए हिटलर जब स्ट्रीट पर पहुँचता है वो आचम भी थोग जाता है ये देखकर कि कुछ लोग मोनोविल बाइक चला रहे है आसपास कि जो लोग थे वो अपने फोन से उसको कैप्चर कर रहे थे वही पर एक मौडरन कार को हिटलर टच करके देखता है और सोचता है कि शायद वो कोमा में था और वो सेकंड वर्ड वर के विक्ट्री को मिस कर दिया वो समझ जाता है कि कुछ तो गड़बर है और वो इनफोर्मेशन कलिक्ट करने में जुड़ जाता है अपने सिच्वेशन को समझने के लिए हिटलर आसपास के लोगों से बहुत दिस्टर्ब फिल करने लगता है उसके बाद हिटलर चलने लगता है और देखता है कि एक औरत आपनी फोन में जर्मन में कुछ बात कर रहे है तो वो उस औरत के पास जाता है और कारिंट डेट पूछता है पर वो औरत डड़ जाती है हिटलर के आखों पे पीपर स्प्रे कर देता है पीपर स्प्रे के वज़े से हिटलर को सब कुछ धूंदला दिखने लगता है जैसे तैसे पास के एक न्यूस पीपर शॉप में वो जाता है और डेट को देखते हुए वो आश्चरिय चकित हो जाता है और सेंसलेस हो जाता ह एक दूसरी सीन में एक टीवी चैनल का बॉस कर्णर चैनल के डेपूटी हिट क्रिस्टफ को फ्रेज करते हुए दिखाई देते है उसके अच्छे काम के लिए पर मैनेजिंग डिरेक्टर के लिए उसी कमपनी के एक दूसरी इंपलोई काटिया के नाम लेते है इसी बात से क्रिस्टफ दुखी हो जाते है उसके बाद वो अपने केबिन में आता है और एक स्ट्रॉगलिंग फिल्म मेकर फेबियन की उपर अपना सारा गुसा निकालता है हाला कि फेबियन अपना पूरा एफर्ट लगा देता है अपने बॉस को समझाने में पर फेबियन को आफिस से बाहर निकाल दिया जाता है कुछ तेर बाद हिटलर को होश आता है और दिखता है कि वो उसी न्यूसपीपर शॉप में है और पूछता है कि आज का डेट क्या ह वो न्यूसपीपर ओनर आज का डेट 2014 का बताता है हिटलर पूछता है कि क्या उसको किड्नैप किया गया है और वो सोचता है कि शायद ये दुश्मन देश का ही चाल है वो शॉप ओनर को ये बोल के ड़राता है कि उसे मार दिया जाएगा अगर वो दुश्मन देश के साथ मिला हुआ है पर शॉप के पर हिटलर को पूछता है कि क्या हिटलर के उपर कोई डॉकुमेंटरी बन रहा है और बताता है कि आप एकदम हिटलर की तड़ा ही दिखते हो उसके जबाब में हिटलर कहता है कि मैं ही हिटलर हूँ उसके बाद वो न्यूसपीपर पढ़ने लग था कि उसका जॉब अपने ही रहा तभी फेवियन के मा दिलासा देती है कि चिंता मत करो तुम्हें जल्द ही यूट्यूप में कोई ना कोई काम मिल जाएगा तभी फेवियन के मा वीडियो को पॉस करने के लिए कहती है और पीछे हिटलर दिखाई देते है वहाँ न्यूसप पीपर शॉप में शॉप उनर हिटलर को पीपर को साइड में रखके बाहर जाने के लिए कहता है हिटलर थोड़ा गुसा हो जाता है ये सोचके कि कोई उसको काम करने के लिए और दे रहा है शॉप उनर हिटलर को अपना क्लॉट्स क्लीन करने के लिए कहता है क्यूंकि वो यूनिफर्म क्लीन करने के लिए कहता है और पूछता है कि दूसरा कोई यूनिफर्म है के नहीं क्योंकि ऐसे हालत में वो बाहर नहीं जा सकता उसके बात हिटलर दिखाए देता है और दूसरी तरफ फेबियन हिटलर को ढूंटते हुए पेपर शॉप में आप पहुँचता है फेबियन हिटलर को इस ड्रेस में देखकर हैरान हो जाता है तब ही फेबियन हिटलर को पूछता है कि उसको लेके एक फिल्म बनाने का सोच रहा है जिसका सबजेक्ट है Hitler in modern time तो Hitler मान जाता है Fabian अपने मा से कुछ पैसे और गारी लेकर शूट करने के लिए निकल पड़ता है Hitler के साथ दोनों एक hotel room में जा पहुँचे और television को देखकर Hitler चौक गे और Hitler decide करता है कि वो Fabian के documentary में politics को लेकर बात करेगा दोनों बहुत सारा जगा घूमता है और लोगों से politics के बारे में पूछता है और interview के बाद उसको पता चलता है कि लोगों के उपर democracy का कोई ज्यादा impact नहीं था उसके बाद एक पार्क में Hitler को एक कुट्टा ने काट लेता है और हिटलर उस कुट्टे को गोली मार देता है तो Fabian हिटलर को डाटता है और गन ले लेता है कुछ टाइम के बाद Fabian के पैसे खतम हो जाता है पर Fabian अपना दिमाग लगाता है और स्ट्रीट में लोगों को convince करता है कि हिटलर से अपना portrait बनाएं और हिटलर फाइनली अपना creative side को explore करता है और लोगों को funny pictures ड्रॉ करता है जो कि सबको बहुत पसंद आता है और उसके लिए वो लोग pay करते हैं और वो दोनों कुछ पैसे जोड़ लेते हैं फिर बाद में वो दोनों अपना journey complete करते है और फेबियन अपना पुराना boss को Hitler का clip दिखाता है जो कि उसने already internet पे upload कर दिया था और उसमें बहुत सारा views भी मिल चुका था जिसे देखकर Christophe impressed हो जाता है और Hitler का असली नाम और contact number पूछता है पर Hitler को मिलने के बाद Christophe को लगता है कि Hitler एक पागल है और फेबियन को बोलता है कि अभी वो office से निकल जाए पर दूसरी तरफ Hitler managing director के पास चला जाता है और कहता है कि चलिए एक साथ हम जर्मनी को बचाते है ये बात director को पसंद आती है और वो उसके plan के बारे में पूछती है उसके बाद एक TV broadcast का preparation चालू हो जाता है उसके बाद फेबियन Christophe से अपना job वापस मागता है नहीं तो वो Hitler को लेकर वापस चले जाएगा ऐसा धमकीफी देता है Christophe उसको kitchen boy बना देता है और promise करता है कि कोई editorial post खाली होने पर वो उसको promote करतेगा Christophe plan करता है कि Hitler को एक live comedy show पर telecast किया जाएगा Christophe अभी भी कुछ साथा क्योंकि बलीनी को promotion मिला था उसकी जगा इसलिए किसी तरह से कुछ ना कुछ problem create करना चाहता था उसका plan था racism को debit पे लाया जाए जी उसके उपर sarcastic joke crack करके ताकि Hitler को news channel से बाहर कर सके उसके बाद show शुरू होता है और host Hitler को stage पे बुलाता है जब Hitler stage पे आके audience की तरफ देखता है तो पूरा hall में सनाटा चा जाता है उसके बाद Hitler कहते है कि television इतिहास का बहुत ही महान खोंच है पर जो shows का broadcasters है वो सब idiot है और वो गरीबी और बेरोजगारी के बारे में भी बात करता है और ये भी बताता है कि लोगों को समझ नहीं आ रहा है कि वो पिछरते जा रहे है और promise करता है कि वो इस सब के खिलाफ लड़ेगा लोगों को हिटलर के बात पसंद आता है और सभी cheer करने लगते है हिटलर की popularity को देखकर डिरेक्टर हिटलर को सारी प्रोग्राम में शो करने के लिए कहते है क्रिस्टोफ गुस्सा हो जाता है क्योंकि उसका plan fail हो जाता है फिर हिटलर बहुत सारा टीवी शोज में इंटर्व्यू देते हुए दिखाई देते है और बताता है कि वो जर्मनी को पहले जैसा महान देश के रूप में देखना चाहता है दूसरी तरफ क्रिस्टोफ को एक letter मिलता है जो कि उस dog का payment के लिए था जिसको हिटलर ने गोली मारा था क्रिस्टोफ खुश हो जाता है अगला एक टीवी शो में हिटलर को डिरेटली पूछा जाता है वर्ड वर्ड के दोडान उसके different role के बारे में तो हिटलर कहता है कि वो बस ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास पहुचना चाता है तभी interviewer कहता है कि आपका सारा काम को justified किया नहीं जा सकता और वो वीडियो सब के सामने play करता है जिसमें हिटलर ने उस कुट्टे को मार रहा होता है वीडियो बहुत ही disturbing लगा audience को गुसे में हिटलर ने कहा कि आपके साथ भी ऐसा ही करूँगा और आपकी studio को parking lot में बदल के रख दूँगा क्रिस्टोफ बहुत खुश हुआ लोगों का negative response देखकर उस interview के बाद बलीनी को काम से निकाल दिया जाता है और क्रिस्टोफ को नया डिरेक्टर प्रोमोट कर दिया जाता है दूसरी सीन में हिटलर दिखाई देता है फैबियन के घर पे रहते हुए और हिटलर एक book लिखता है जो की market में best seller बन जाता है तीन महिने बाद टीवी चैनल एक बहुत ही loss का सामना करता है जिससे क्रिस्टोफ बहुत ही गुसा हो जाता है तब ही एक employee हिटलर को वापस लाने का सलह देता है और क्रिस्टोफ हिटलर को ढूंडने निकल जाता है और Fabian को मिलके कहता है कि वो करोरो invest कर सकता है उसके और हिटलर की वो फिल्म में पर वो movie उसका ही टीवी स्टेशन में release करना होगा अगले scene में Fabian हिटलर को enact करने के लिए कहता है कि वो यहाँ पर कैसे आया था और ball उसके पास आने से पहले क्या हुआ था पर हिटलर को कुछ भी याद नहीं आ रहा था जब हिटलर सेट से बाहर आ रहा था तभी कुछ लोगों से जोर का मुक्का उसके मूपे पड़ा और अगले सुभा हिटलर का आँख खोला हॉस्पिटल में जहां पर बैलीनी भी मौजूद थी सेम टाइम पे फेबियन उस वीडियो को अच्छी तरह से देख रहा था तभी फेबियन ने देखा कि जहां पर वो सोया हुआ था वही पर से वो वापस भी आया फेबियन वो लोकेशन पर गया और देखा कि वो एक हिस्टॉरिक लोकेशन था फेबियन जल से जल हॉस्पिटल पहुँचा पर वहां हिटलर नहीं था बेलिनी बोली कि हिटलर शुटिंग सेट पे चला गया था फेबियन ने बेलिनी से कहा कि ये हिटलर ही असली हिटलर है जो की बेलिनी बिलीव नहीं करती है Fabian historically extend करने की कोशिश करता है पर guards उसको पकड़ने का कोशिश करता है पर Fabian वहाँ से भाग जाता है Fabian set पर पहुँचता है और Hitler की तरफ gun point करके उसका real identity के बारे में पूछता है जवाब में Hitler बताता है कि वो कभी भी ये नहीं कहां कि वो कोई और है Fabian कहता है कि हिटलर लोगों को बेवकूफ बना रहा है खुद का प्रोपागंडा के लिए Fabian हिटलर को छट के एक कॉर्णर पे लेके जाता है और उसको monster बुलाता है जिसका जवाब में हिटलर बताता है कि लोगों ने सब कुछ जानते हुए हिटलर को elect किया था कि कोई भी जर्मन हिटलर से बच नहीं पाएगा और पीछे मुर्ते ही देखता है कि हिटलर उसके पीछे ही खड़ा है जिसी वो अभी अभी बिल्डिंग से फेग दिया था बस तभी बेलिनी कट कहती है और स्टूडियो के अंदर सभी मिलके चियर करने लगता है तभी पता चलता है कि ये जस्ट एक फिल्म का शूटिंग हो रहा था और कोई रैंडम एक्टर फेबियन के रोल ट्ले कर रहा था किसी और सीन में फेबियन को दिखाता है एक मेंटल असाइलम में और दूसरी तरफ बेलिना और हिटलर आटोग्रफ और इंटर्व्यूज देने में बिजी था क्यूंकि वो फिल्म बहुत ही बड़ी हिट हुई थी और लास्ट सीन में जब हिटलर गारी से जा रहा था तब सभी उसको ग्रीट कर रहा था और इसी के साथ ये मूवी यही पर खतम होता है और अगर आप जानना चाते हैं कि एक रानी समुद्र राक्षिस का दिल निकाल के क्यों खाती है तो राइट साइड के वीडियो पर क्लिक करें चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि हम रोज ऐसी ही वीडियो अपलोड करते रहते हैं वीडियो को अंध तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद